गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपके चैप्टर वन एक्सरसाइज वन जी में आपको राउंडिंग ऑफ द नंबर्स पढ़ना है। तो चलिए हम जानते हैं कि राउंडिंग ऑफ द नंबर्स क्या है। राउंड ऑफ, राउंड ऑफ क्या होता है? कितनी बार हमारे डेली लाइफ में किसी भी नंबर्स या किसी भी चीज़ की कॉस्ट को हम एग्जैक्ट ना बोल के उसको हम राउंड ऑफ करके बोलते हैं। जैसे आपकी कोई ड्रेस है, आपने उसको सिक्स एटी में खरीदा है, लेकिन आप अपने फ्रेंड को क्या बताते हैं कि आपने उसको सेवन हंड्रेड में खरीदा है। फिर मान लो कहीं पे मैच है, आईपीएल का मैच है, वहाँ पे बोलते हैं कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पीपल वो मैच देख रहे थे, लेकिन एग्जैक्टली वहाँ पे twenty four thousand seven hundred fifty people ही बैठे हुए थे। तो ये होता है राउंड ऑफ के हम उसके लगभग में हमने बता दिया। चलिए हम अब राउंडिंग के रूल्स को समझते हैं कि राउंडिंग हम कैसे करेंगे। Rounding of the numbers to the nearest ten. जब भी हम नियरेस्ट टेन पे राउंड ऑफ करते हैं तो वंस के डिजिट के नंबर को हम देखेंगे। When rounding to the nearest ten, look at the one digit of the number. अगर वंस के डिजिट पे ones digit zero, one, two, three और फोर होता है तो टेंस के प्लेस पे कोई भी चेंजेस नहीं होते हैं और वो वही पुराना वाला ही टेंस होगा, वही प्रीवियस टेंस होगा। Tens digit does not change. और अगर वंस के प्लेस पे फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन हो तो वहाँ हम नेक्स्ट टेंस लिख देंगे। It means कि वहाँ पे जो टेंस था वहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, आगे वाले टेंस को हम लिखते हैं। सेम ऐसे ही हम नियरेस्ट हंड्रेड में भी करेंगे। When rounding to the nearest hundred, look at the tens digit. जब हम हंड्रेड को कर रहे हैं तो जस्ट उसके पहले जो है टेंस का नंबर है, तो टेंस के डिजिट को हम देखेंगे कि वो अगर जीरो, वन, टू, थ्री और फोर है तो कोई चेंज नहीं होगा, और अगर वो फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन है तो अगला वाला हंड्रेड हो जाएगा, यानी जो नंबर है वहाँ पे प्लस वन होगा। सेम वही चीज आप देखोगे थाउजेंड वाले में। When rounding to the nearest thousand, look at the hundred digit, यानी थाउजेंड के पहले क्या होता है, हंड्रेड का डिजिट होता है। आप उसको देखोगे, अगर वो डिजिट जीरो, वन, टू, थ्री और फोर है तो कोई भी चेंजेस नहीं होंगे वहाँ पे उस प्लेस पे, लेकिन अगर वो फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन होगा तो नेक्स्ट थाउजेंड हम लिखेंगे, यानी उस नंबर में प्लस वन होगा। चलिए आप एग्जाम्पल्स को देखेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। हमें पहले वाले एग्जाम्पल में हमें करना है nearest ten, round off the following numbers to the nearest ten. Sixty two, तो जैसा मैंने आपको बताया कि जब हमें नियरेस्ट टेन करना होता है तो हम वंस के नंबर को देखेंगे। वंस का नंबर क्या है, टू है। जब टू है तो कोई भी चेंजेस नहीं होंगे और ये क्या हो जाएगा, सिक्सटी। ठीक है, टेंस में आपको पता है कि सिंगल जीरो होता है, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, ये टू क्या हो जाएगा, जीरो बन जाएगा, ये बन जाएगा सिक्सटी।
नेक्स्ट एक और एग्जांपल देखोगे आप टेंस वाला, 2918, हमें इसको करना है round off nearest ten. Nearest ten यानी जो भी चेंजेस होंगे यहाँ पे होंगे, ये वंस का प्लेस है, ये टेंस का प्लेस है। अब आप यहाँ देखोगे जब भी नियरेस्ट टेन करना होता है तो हम वंस के प्लेस को देखते हैं। वंस के प्लेस पे क्या है? एट है। और एट के लिए क्या बताया था कि जब भी नंबर अगर फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन होता है तो नेक्स्ट टेंस होता है। तो ये एट है, ये ज्यादा है, ग्रेटर देन फाइव है, तो नाइन, अ, यहाँ पे नेक्स्ट टेंस के, टेंस का जो प्लेस है वहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, यानी two thousand nine hundred twenty. ये हुआ टेंस। आगे देखोगे rounding off the numbers to the nearest hundred. तो जैसा मैंने अभी आपको रूल बताया कि जब हम हंड्रेड के प्लेस पे करना होता है, हंड्रेड के प्लेस को राउंड ऑफ करना है, ये वंस, ये टेंस, ये हंड्रेड, तो हम किसको देखेंगे? टेंस के डिजिट को देखेंगे। अगर टेंस का डिजिट जीरो, वन, टू, थ्री और फोर है तो कोई चेंज नहीं होगा, और अगर टेंस का डिजिट फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन है तो नेक्स्ट हंड्रेड होगा। तो यहाँ टेंस का डिजिट क्या है? टू, तो कोई चेंजेस नहीं होंगे, और ये क्या बन जाएगा? सेवन हंड्रेड। हंड्रेड में डबल जीरो होते तो यहाँ पे दो जीरो हम कर लेंगे। टू और नाइन की जगह पर यहाँ पे क्या हो जाएँगे? डबल जीरो, और ये इसमें कोई चेंजेस नहीं, ये सेवन का सेवन ही होगा। एक और एग्जाम्पल देखेंगे आप, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो जैसे हमें हंड्रेड के प्लेस पे करना होता है तो हम कौन किसको देखते हैं? टेंस के प्लेस के नंबर को देखते हैं। टेंस के प्लेस पे क्या है? फाइव है, तो फाइव जब होता है तो नेक्स्ट होता है, यानी नेक्स्ट, अ, जिस प्लेस पे हमें चेंज करना है वहाँ पे हम प्लस वन कर देंगे, तो क्या हो जाएगा? फाइव में यहाँ प्लस वन किया तो वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। नेक्स्ट आप देखोगे rounding off the numbers to the nearest thousand. जब हम थाउजेंड के नंबर को राउंड ऑफ करेंगे तो हंड्रेड के हंड्रेड डिजिट को हम ध्यान से देखेंगे। अगर हंड्रेड के हंड्रेड प्लेस पे फाइव, सिक्स, सेवन, एट या नाइन है तो नेक्स्ट हो जाएगा थाउजेंड में प्लस वन, और अगर zero, one, two, three, four है तो कोई भी चेंजेस नहीं होते राउंड ऑफ में। तो यहाँ पे आप क्या देखोगे, इस क्वेश्चन में यहाँ पे नाइन है तो क्या हो जाएगा? एट में प्लस वन यानी नाइन थाउजेंड। नेक्स्ट देखें एग्जाम्पल एक और, sixteen thousand three hundred forty nine, हमें राउंड ऑफ करना है थाउजेंड के प्लेस पे, तो थाउजेंड के प्लेस पे सिक्स है तो जस्ट हमें उसके पीछे वाले नंबर को देखना है। पीछे वाला नंबर क्या है? थ्री। हंड्रेड का प्लेस पे क्या है नंबर? थ्री। तो कोई भी चेंजेस नहीं होंगे क्योंकि आपने रूल में देखा कि zero, one, two, three, four तक होता है, तो जिस प्लेस पे हमें राउंड ऑफ करना होता है वहाँ कोई चेंज नहीं होगा। तो ये हो गया सिक्सटीन थाउजेंड, और थाउजेंड में जैसे हमारे जीरो होते हैं थ्री जीरो, बाकी सारे नंबर्स ये जीरो हो जाते हैं।
एक आपको रिवीजन देखो, एक ही नंबर्स में सारे राउंड ऑफ। जैसे एक क्वेश्चन है fifty one thousand four hundred ninety three, अगर हमें इसको नियरेस्ट टेन करना होगा तो जैसे कि आपको बताया जब भी नियरेस्ट टेन करना होता है तो हम वंस के डिजिट को देखते हैं। वंस के डिजिट पे यहाँ थ्री है, थ्री फाइव से छोटा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन्टी, बाकी नंबर्स में कोई चेंजेस नहीं। अब इसी नंबर को हमें करना है नियरेस्ट हंड्रेड पे, तो नियरेस्ट हंड्रेड जब करना होता है तो हम टेंस के डिजिट को देखते हैं। टेंस का डिजिट यहाँ पे क्या है, नाइन है, तो यहाँ पे फोर में प्लस वन हो जाएगा, यानी ये नेक्स्ट हो जाएगा। नियरेस्ट थाउजेंड, नियरेस्ट थाउजेंड करना है तो हम जस्ट उसके पीछे वाले प्लेस पे हंड्रेड के प्लेस पे देखेंगे, फोर है तो यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं होंगे और ये हो जाएगा फिफ्टी वन थाउजेंड। चलिए आप इसी के अकॉर्डिंग आप एक्सरसाइज को बना लेंगे।